जय माता दी दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि अक्ति आखातीज और अक्षय तृतीया कब पड़ने वाली है, उसका शुभ मुहूर्त क्या है, पूरी पूजा विधि कैसे करना चाहिए वो मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी, जिस तरीके से आपको पूरी पूजा करनी होती है। पर ये कैसे करते हैं और क्या-क्या हम रखते हैं अपने पानी से कलश भरे लोटों में, तो वो पूरी पूजा मैं आपको करके बता दूंगी। ये मेरी लास्ट ईयर की पूजा है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ थोड़ी सी पूजा विधि और उसका महत्व, शुभ मुहूर्त और उपाय आप लोगों के साथ जरूर शेयर करना चाहिए, जिससे कि जिसको भी परेशानी है पैसों से संबंधित वो परेशानी दूर हो सके। और इस दिन शादी ब्याह बहुत ही शुभ माने जाते हैं, गुड्डो गुड़ियों की शादी भी कराई जाती है पूजा के समय। इस दिन आप सोना चांदी खरीद सकते हैं, घर में कोई भी मंगल कार्य हो, कुछ भी आपको अच्छा काम करना, गृह प्रवेश है आपका, मुंडन है बच्चों का, या कोई भी शुभ कार्य जो होता है अगर आपको कराना है तो इसके लिए आपको पंचांग देखने की जरूरत नहीं होती है। आज ये पूरा दिन आपका बहुत ही शुभ होता है। आज के दिन भगवान विष्णु भगवान और लक्ष्मी माता की पूजा की जाती है। अगर आपके पास विष्णु भगवान की मूर्ति नहीं है तो आप कान्हा जी को, जो गोपाल जी होते हैं, उन्हीं को विष्णु भगवान समझकर उनकी पूजा करें, उनका चंदन से अभिषेक करें, चंदन से श्रृंगार करें, क्योंकि चंदन जो होता है वो ठंडा माना जाता है। अब आपको बताते हैं कि अक्षय तृतीया कब है। अक्षय तृतीया इस साल 3 मई को पड़ने वाली है और मंगलवार का दिन पड़ेगा और पाँच बजकर उनतालीस बजे से बारह सत्रह पी एम तक ये पूरा दिन ही बहुत ही शुभ है, तो आप कभी भी पूजा कर सकते हैं। और इस दिन ठंडा ठंडा चीज़ों का पूजा करना चाहिए। मटकी में पानी भरकर आपको भगवान के सामने रखकर उनकी पूजा करना चाहिए। कलश भरा होना चाहिए। इस दिन मटके भरे जाते हैं, ठंडी ठंडी चीज़ों का दान किया जाता है। पानी से भरा हुआ कलश का आप दान करिए। जो आम आते हैं इस सीज़न में, इस सीज़न में मतलब कि गर्मियों के जो फल होते हैं वो सारे फल आप भगवान को अर्पित करें और उन्हीं को दान भी दें तो बहुत ही अच्छा होता है। इस दिन आप जो भी काम करेंगे बहुत ही शुभ होगा। जो भी व्रत का, पूजन का या फिर कोई भी चीज़ का शुरुआत करेंगे वो आपको चौगुने फल प्रदान करता है। जैसे कि आप कोई व्रत उठाना है या रामायण का पाठ शुरू करना है या कोई भी, तो आज के दिन आप कभी भी कर सकते हैं, उठा सकते हैं व्रत पूजन को। और ठंडे ठंडे फल को अर्पित करें, उनको दान में दें। आम, खरबूजा है, ककड़ी है, अंगूर है, कोई भी फल जो ठंडे होते हैं उनका दान करना बहुत ही शुभ होता है। पूजा में रखना उसको बहुत ही शुभ होता है। तो इस तरीके से पूरी पूजा करते हैं। अक्षय तृतीया के दिन परशुराम जयंती भी मनाई जाती है, यानी परशुराम भगवान, विष्णु भगवान परशुराम भगवान के रूप में प्रकट हुए थे आज के दिन और उनका जन्म उत्सव मनाया जाता है।
आज के दिन आखा तीज भी बोलते हैं इसको तो महिलाएँ घर पर सारे जेवरों को और सारे जो मुद्राएँ होती हैं, सिक्के हैं, चांदी के बर्तन हैं चांदी के, उन सबको साफ कर कर उनका पूजन करती हैं, जैसे कि धनतेरस के दिन हम करते हैं। और आज के दिन सोना खरीदना बहुत ही शुभ होता है, आप सोना ज़रूर खरीदें, बहुत ही शुभ माना जाता है। और जो मटकियाँ होती हैं मिट्टी की मिट्टी की मटकियाँ इसलिए भरी जाती है क्योंकि मिट्टी जो होती है वो ठंडी मानी जाती है, शुभ मानी जाती है। इस तरीके से अगर मिट्टी के बर्तन हो आपके पास तो वो भरकर जरूर रखें भगवान के सामने। आज के दिन विष्णु भगवान और लक्ष्मी माता की पूजा होती है और उनका पाठ किया जाता है। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं लक्ष्मी माता को मनाने के लिए। आप लक्ष्मी माता की जो कौड़ियाँ होती हैं उनकी पूजन कर सकते हैं और आप माता लक्ष्मी का भजन कीर्तन भी जरूर करें और उनको मनाएं, जिससे कि आपके घर में धन संपदा बनी रहे, घर में कभी भी पैसों की कमी ना हो और हमेशा आपके घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहे। आज के दिन आपको पूरी पूजा बहुत ही श्रद्धा से करना चाहिए। आप चाहें तो पूरे दिन का व्रत भी कर सकते हैं और आप चाहें तो सिर्फ पूजा तक आप व्रत रख सकते हैं। आज के दिन ही मेरे पतिदेव का भी जन्म दिवस होता है, वो अक्षय तृतीया के दिन ही हुए थे, तो हमारे लिए बहुत ही बहुत ही सौभाग्य की बात होती है कि आज के दिन हम उनका बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। और आप अच्छे तरीके से पूरी पूजा करें, सोना चांदी को भी साफ कर कर उनको पूजन करें और सोना ज़रूर खरीदें। अगर हो सके तो कुछ भी एक चीज़ ज़रूर खरीदें, आज के दिन बहुत शुभ होता है। आप खरीदेंगे तो आपके घर में चौगुना सोना बढ़ेता है इससे। और अब मैं आपको एक उपाय बताती हूँ, बहुत ही अच्छा, कोई आपको नहीं बताएगा तो आप ज़रूर उस उपाय को करके देखिए। आपको एक लाल कपड़ा लेना है या फिर लाल पोटली लेना है, अगर आपके पास लाल पोटली है पहले से, और उसमें आपको कौड़ियों का पूजन कर कर कौड़ियाँ रखना है। कौड़ियाँ लक्ष्मी माता की पूजा में हमेशा रखी जाती हैं, आपको पता ही है। तो अगर आप कौड़ियों की पूजा कर कर कौड़ियों को लक्ष्मी माता का स्वरूप मानकर लाल कपड़े में बांधकर अपने तिजोरी में रखेंगे इस दिन, तो आपके घर में रातों रात चौगुना धन आएगा और जो भी आपका रुका हुआ धन है, कहीं पर अटका हुआ धन है, वो आपको तुरंत मिल जाएगा। और कोई भी अगर आपकी कोई तरक्की नहीं हो रही है, जॉब में कोई परेशानी है या आपका प्रमोशन नहीं हो रहा, तो आपका प्रमोशन भी पक्का से होने लगेगा। ये उपाय जरूर करके देखें। तो आज का ये वीडियो मैं यही समाप्त करती हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए और मेरी नेक्स्ट वीडियो का ज़रूर इंतजार कीजिए। मैं उसको पूरी पूजा आपको बताऊंगी और क्या क्या हमें सामग्री चाहिए है इस पूजा में, वो भी मैं बताऊंगी आपको। तो चलिए आज का ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही अपना प्यार, अपना सपोर्ट मेरे चैनल के साथ बनाए रखिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल मुफ्त है। धन्यवाद।